Host Rohit back आज यहाँ पर आपका स्वागत है basics of cryptocurrency के एपिसोड वन में। यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा how to analyze and crypto. यहाँ पर स्टार्टिंग ही इससे करूंगा बिकॉज काफ़ी इंपॉर्टेंट है, लोगों को आता ही नहीं है मेजोरिटीली। लोग बस यहाँ पर यूट्यूब पे वीडियोस देखते हैं और दोस्त से पूछते हैं अरे भाई किस में करूँ किस में करूँ, लेकिन अगर खुद को पता हो तो it is obviously a better choice, ताकि कोई अगर सजेशन भी दे तो हम खुद खुद से वेरीफाई कर सके एटलीस्ट। ओके, स्टॉक मार्केट में भी एक दो साल पहले कुछ ऐसी सिचुएशन थी, लोगों को एनालाइज करना नहीं आता था, लोग अभी सीख गए हैं, धीरे धीरे crypto में भी ये डेवलपमेंट आ जाएगी। ओके, यहाँ पर सबसे पहले कुछ स्टेप्स है, यहाँ पर काफ़ी लेमैन टर्म में समझाऊंगा, डीपली एकदम जाने की यहाँ पर कोशिश नहीं करूंगा बिकॉज लोगों को भी यहाँ पर बोरिंग लग जाता है, कंफ्यूजन हो जाती है। सो एज अ फ्रेंड की तरह मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा ताकि आपको अच्छे से अच्छे से समझ आए। Okay, I am not going way too deep, I am just staying above की बेसिक्स आपको क्लियर हो जाए, बेसिक भी आपको समझ में आ जाए, आप अच्छे अच्छे क्रिप्टोज उठा सकते हो खुद से। ओके, आई होप इसके बाद आप खुद से क्रिप्टोज चूज करना स्टार्ट कर दोगे। ओके, uh, बहुत सारे वेबसाइट है, लेकिन I use coin market cap, sponsored video नहीं है, बस आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए। ओके, मैं खुद पर्सनली यूज़ करता हूँ इसलिए बोल रहा हूँ। Coin market cap dot com पे आप यहाँ पर जा सकते हैं। यहाँ पर ऑब्वियसली बहुत से ऑलमोस्ट सारे क्रिप्टोज यहाँ पर अलग अलग चीज़ें हैं, आपको समझाऊंगा। ओके, लेकिन फॉर एग्जांपल आपको कोई crypto चूज करना है तो उसे कैसे चूज करोगे? यहाँ पर कैटेगरीज भी है काफ़ी सारी, डेफी नेटवर्क में आता है, एनएफटीज में कौन सी कौन सी है, यहाँ पर हम देख सकते हैं एनएफटी के क्लिक करने के ऊपर एनएफटी वाले टोकन्स आ जाते हैं यहाँ पर। ओके, मेटावर्स पे क्लिक करने के बाद मेटावर्स वाले टोकन्स आ जाते हैं, पोल्का डॉट के चूज़ करने के बाद पोल्का डॉट में जो आ, उनके जो ब्लॉकचेन के ऊपर जो कॉइन्स है या और टोकन्स है वो यहाँ पर आ जाते हैं। यहाँ पर बाइनांस चेन्स वाले आ जाते हैं, यहाँ पर सोलाना के हैं, एवलांच के हैं। ओके, ऐसे अलग अलग कैटेगरीज है यहाँ पर, बट आई वी विल यहाँ पर स्टार्ट विथ फ्रेश। तो सबसे पहले फॉर एग्जांपल आप चूज़ करोगे कौन सा टोकन चूज़ करें, कौन सा टोकन चूज़ करें। तो फॉर एग्जांपल हम uh, सबसे पहले एक कैटेगरी देखेंगे। अभी एनएफटी चाहिए तो एनएफटी में, मेटावर्स चाहिए मेटावर्स में। तो यहाँ पर ऐसा कौन सा टोकन है जो एनएफटी में भी है और खुद सा खुद से ऐसे एज अ ब्लॉकचेन भी है, तो मैं इसे सोलाना चूज़ करूंगा। अभी हमें आपको पता नहीं है कि वो क्या है, लेकिन मुझे पता है इसलिए मैंने चूज़ किया। आपको इस कैसे ये चूज़ करना है वो मैं आपको बताऊंगा। ओके, यहाँ पर नेक्स्ट इज कि फॉर एग्जांपल आपने कोई भी रैंडम कॉइन या टोकन है जो आपको लगता है या आपके फ्रेंड ने बताया है या फिर आपके किसी यूट्यूब वीडियो में देखा है, उसने बोला कि ये चूज़ करो, तो उसके बाद आपको ये ओपन किया, इसे एनालाइज कैसे करना है, सबसे मेन इंपॉर्टेंट है व्हाइट पेपर। अभी व्हाइट पेपर तो मेजोरिटी लोगों को समझ में नहीं आता है, आ, मुझे भी यहाँ पर आ, स्टार्टिंग में समझ नहीं आया था, मैंने काफ़ी डीपली देखा इसमें, तो जाके मुझे कुछ पच्चीस परसेंट समझ में आया है। ओके, डीपली अभी तक समझ नहीं चुका हूँ because I don't know how to code in actually code और how to actually read in this blockchain network. So इसलिए जिन्हें पता है एंटायरली उन्हें ही ये प्रॉपर समझ में आएगा। मैंने काफ़ी ट्राई किया, लेकिन जब तक मुझे प्रॉपर कोडिंग नहीं आती है, ब्लॉकचेन में प्रॉपर मैं घुस नहीं जाता हूँ, तब तक मुझे प्रॉपर समझ में नहीं आती, नहीं आएगी। जैसे हम जैसे फाइनेंशियल में देखेंगे, स्टॉक मार्केट में देखेंगे, जब तक आप वो बैलेंस शीट सॉल्व करने नहीं लग जाते आपको एक्चुअली में समझ नहीं आता कि कौन सी चीज़ कहाँ थी, कहाँ से कहाँ गई और कहाँ जाएगी अगले साल। वो आपको जब तब तक नहीं समझ में आता जब तक आप एक्चुअल में बैलेंस शीट सॉल्व नहीं करने लग जाते हैं, आपको बेसिक्स टू बेसिक्स समझ नहीं आ जाता है। वैसे ही crypto का भी है, जब तक आप कोड प्रॉपरली नहीं कर पाओगे, जब एक्चुअल में प्रैक्टिकलिटी आप सीखोगे नहीं, तब तक ऊपर ऊपर भी आप प्रॉपरली एनालाइज नहीं कर सकते हो। 25-30% तक आप, 50% तक भी आप समझ सकते हो। जैसे मैं मेरी तरह मैं 25-30% तक समझ गया हूँ प्रॉपरली एनालाइज करना वाइट पेपर, लेकिन फिर भी डिफिकल्ट है। लेकिन बेसिक्स वालों के लिए क्या करना चाहिए, तो यू कैन ऑब्वियसली गूगल कि इनके वाइट पेपर में क्या क्या लिखा है, तो एक समरी आ जाएगी इनके वाइट पेपर की। अभी ये एंटायर सोलाना का वाइट पेपर आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पर, लेकिन आप गूगल करोगे तो आपको उसकी समरीज मिल जाएंगी बहुत सारी। गूगल पे छोटे छोटे ब्लॉग आर्टिकल्स लिखे हैं लोगों ने, बहुत अच्छे से लिखे हैं। ओके, तो वो मोस्ट इंपॉर्टेंटली आपको जानना जरूरी है कि वो क्या है, वो टोकन जो भी है, जो भी टोकन हो वो क्या है, वो कोई टोकन है, वो कोई कॉइन है, उसका खुद का ब्लॉकचेन है या वो किसी दूसरे के ब्लॉकचेन के ऊपर आया है। जैसे हम देख सकते हैं सोलाना का खुद का ब्लॉकचेन है, इथीरियम का खुद का ब्लॉकचेन है, बिटकॉइन का खुद का ब्लॉकचेन है, बी बाइनांस का खुद का ब्लॉकचेन है, यहाँ पर एवलांच का खुद का ब्लॉकचेन है, पोल्का डॉट का है। तो वैसे अलग अलग ब्लॉकचेन है, लेकिन जो बाकी के कॉइन्स है, कोई भी एरे गिरे हो, उनका खुद का ब्लॉकचेन नहीं है। अभी पॉलीगॉन मैटिक की देखेंगे, पॉलीगॉन मैटिक का भी खुद का ब्लॉकचेन है। ओके, तो यहाँ पर ऑब्वियसली दे uh, उनका uh, जो हम एनएफटी देखेंगे last time how to sell sell your NFT for free, तो उसमें भी हमने पॉलीगॉन नेटवर्क के ऊपर उसे मिंट करवाया था। पॉलीगॉन नेटवर्क पे उसे मिंट क्यों करवाया था? बिकॉज इनका जो इंटर ब्लॉकचेन है उसमें गैस फीस बहुत ज़्यादा कम लगती है, so that's a really good thing. तो अभी एनालाइज करते वक्त ये भी आपको ध्यान में रखना पड़ेगा पड़ेगा ओके, कि ये कितना ज़्यादा फ्यूचरिस्टिक है, कितना ज़्यादा फ्यूचरिस्टिक है। अभी जैसे मैंने पॉलीगॉन नेटवर्क पे जब एनएफटी मिंट कराई थी तब मुझे आ, कोई भी यहाँ पर वहाँ पे गैस फीस नहीं लगी थी उनकी तरफ से। ओके, लेकिन भैया अगर इथीरियम पे करूँ तो मुझे almost round about thirty two thousand for the for that same N F T दिखा रहा था। किसके ऊपर? मुझे यहाँ पर इथीरियम के ऊपर मुझे थर्टी टू थाउजेंड दिखा रहा था। वही मेरा काम पॉलीगॉन नेटवर्क पे फ्री में हो गया। अभी इससे आप जान सकते हो कि पॉलीगॉन नेटवर्क कितना अच्छा है ऑब्वियसली, ओके, अच्छा यानी ऑब्वियसली जब वो बढ़ेगा और बढ़ेगा तो वो गैस फीस में डिफरेंस आ जाएगा। लेकिन जैसे उनका नेटवर्क बनाया है that is a very futuristic network, so barely मुझे नहीं लगता कि गैस फीस फ्यूचर में भी ज़्यादा दिखे देखने को, गैस फीस देखने को ही मिलेगी। ओके, तो ये खासियत है पॉलीगॉन नेटवर्क की, इसलिए हम देख सकते हैं पॉलीगॉन नेटवर्क इतने टाइम से इतना ज़्यादा ग्रो कर गया है। यहाँ पर हम देख सकते हैं ये जो एंटायर ग्रोथ है कहाँ पे था, यहाँ पर 257 मिलियन पे था, आज यहाँ पर 870 मिलियन तक जा चुका है। ओके, सॉरी इसका वॉल्यूम है zero point zero nine eight eight seven और वॉल्यूम में भी ग्रोथ देख सकते हो। एंड जो प्राइस है उसमें ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो सेवन से लेके आज यहाँ पर ये one point five three five eight तक जा चुका है। इतनी ज़्यादा ग्रोथ आई है वॉल्यूम में, जो मैंने स्टार्टिंग में ग्रोथ बताई थी वो इतनी ज़्यादा वॉल्यूम में ग्रोथ आई क्योंकि लोग उतना उसे यूज़ करने लगे। अभी हम देख सकते हैं two two ten point zero four million, अभी यहाँ पर one point one four billion for round about कुछ दिन पहले थी, अभी eight sixty eight point three seven million. क्यों इतना बड़ा है? बिकॉज उसका उसका नेटवर्क का जो रिलायबिलिटी है वो काफ़ी ज़्यादा बड़ा है एंड ऑब्वियसली लोग भी ज़्यादा, बहुत ज़्यादा लोग आए हैं। आप भी यहाँ पर ट्वेंटी ट्वेंटी बहुत से लोग नहीं थे। ये ट्वेंटी ट्वेंटी वन की स्टार्ट से लेके आ जाए, यानी एक साल का डिफरेंस है, सिर्फ एक साल में ये इतना ग्रो हुआ है। क्यों ग्रो हुआ है? Obviously for the same reason, क्योंकि बढ़िया नेटवर्क है। वैसे ही यहाँ पर बाकी के जो कॉइन्स है यहाँ पर कोई भी देख सकते हैं। अभी यूएसडीटी ले ले, USDT is a stable coin, वो कभी बढ़ेगा नहीं, वो कभी गिरेगा नहीं। जो यूएसडी की वैल्यू है वो उसे रिप्रेजेंट करेगा, तो उसमें इन्वेस्ट करके फ़ायदा नहीं है। वो उसमें वो तभी लेते हैं जब कोई दूसरा कॉइन लेना है, उसके एक्सचेंज में लेना है, तभी यूएसडी में कन्वर्ट करते हैं, उसके बाद वो हम ट्रांजैक्शंस करते हैं। तो वो इन्वेस्टेबल कॉइन नहीं है। मैंने बहुत से वीडियोस देखे, best top five coins to buy, उसमें यूएसडीटी डाला था। मतलब कुछ भी लोग बोल रहे हैं यार, मतलब हाँ ठीक है आपको पता नहीं है, बिटकॉइन ये crypto नहीं पता है, आप जानते नहीं हो, लेकिन लोगों को आप कुछ भी दिखा दोगे that is not right, right okay. तो मुझे भी एक फ्रेंड ने पूछा था कि यूएसडीटी ले लूँ क्या, <laughs> आई वाज लाइक भाई वो स्टेबल कॉइन है, उसे इन्वेस्ट करके फ़ायदा नहीं है। तो लोगों को ये बेसिक चीज़ें पता नहीं है अभी तक। तो जो ये मेथड है जो हम यूज़ कर रहे हैं यहाँ पर, ओवरऑल भी यूज़ करते हैं, उससे यूजुअल लोगों को एक क्लियरिटी आ जाएगी। ओके, नेक्स्ट थिंग यहाँ पर जो आपको देखना है most probably that is market cap. और मार्केट कैप क्यों इंपॉर्टेंट है? जब अभी डॉज कॉइन वाला सिनेरियो हुआ था, जब डॉज लोग बोल रहे थे डॉज कॉइन हज़ार जाएगा, दो हज़ार जाएगा, दस हज़ार जाएगा, लाख रुपए जाएगा, तब लोगों ने शायद मार्केट कैप नहीं देखा था। ओके, क्योंकि अगर हम मार्केट कैप देखेंगे तो अभी भी हम डॉज कॉइन देख सकते हैं यहाँ पर।
इसका जो करंट मार्केट कैप है फॉर एग्जांपल अभी ये 0.01.34 पे यहाँ पर ट्रेड कर रहा है डॉलर्स पे। ये जो अब ऑलमोस्ट उस टाइम पे ऑन अराउंड ये 0.8 समथिंग डॉलर्स तक गया था। आई डोंट रिमेंबर, मैं अभी कंफर्म कर देता हूँ डायरेक्टली, सो टेंशन लेने की बात नहीं है। ओके, ये हम देख सकते हैं। ओके राइट, ज़ीरो ये वन एक साल के, okay this is right, zero point five तक, ओके फाइव नहीं और ऊपर है लेकिन वो यहाँ पर दिखा नहीं रहा है। Okay zero point six eight six eight तक गया था, zero point almost seven touch कर गया था। Okay zero point seven touch कर गया था। लेकिन उस टाइम पे आ, अगर हम देखेंगे उस टाइम पे तो मार्केट कैप ऑब्वियसली बहुत ज़्यादा ही बड़ा था। अभी तो ये 0.1 पे आ गया है तो ऑब्वियसली मार्केट कैप इसका कम हो गया होगा। फिर भी अगर फिर भी इन सम केस अगर ये जीरो पॉइंट नहीं, इसके अगर दो ज़ीरो ऐड कर लो, ओके अब इसको हम ना डेसिमल्स आगे आगे कर लेते हैं, टेन डॉलर कर लेते हैं। अगर इसकी प्राइस टेन डॉलर भी हो गई तो भी इसका मार्केट कैप, इसके मार्केट कैप के आगे ऑब्वियसली दो जीरोस लग जाएंगे। ओके, इसके मार्केट कैप के आगे दो जीरोस लग गए। अब इसके मार्केट कैप के आगे दो जीरोस लगने के बाद ये बिटकॉइन से भी ज़्यादा वैल्यूएबल बन जाएगा। तो टेन डॉलर्स पे ही ये बिटकॉइन से ज़्यादा वैल्यूएबल बन जाएगा। तो क्या ऑब्वियसली बिटकॉइन की वैल्यू भी बढ़ेगी, लेकिन डॉज कॉइन की उतनी बढ़ेगी नहीं बढ़ सकती। अभी अगर हम बिटकॉइन देखें, बिटकॉइन की भी काफ़ी ज़्यादा मार्केट वैल्यू है, लेकिन इतना ज़्यादा ये बढ़ेगा कि ये बिटकॉइन से भी बहुत ज़्यादा बढ़े, करंट बिटकॉइन की वैल्यू से भी बहुत ज़्यादा हो जाएगा, ऐसा तो होना पॉसिबल नहीं है। एटलीस्ट बहुत ज़्यादा साल लगेंगे उसको होने में। जो जो लोग बोल रहे थे कि हज़ार जाएगा, दो हज़ार जाएगा, पॉसिबल नहीं है ये होना, क्योंकि ये मार्केट कैप ही उतना है। इसलिए मार्केट कैप देखना बहुत ज़्यादा हमें इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर लोगों को मार्केट कैप ही नहीं देखेंगे, एनालाइज ही नहीं करेंगे, उन्हें कंपेयर ही नहीं करेंगे बाकी टोकन्स के, तो फॉर एग्जांपल कौन सा टोकन, यहाँ पर हम सोलाना देख सकते हैं, सोलाना twenty eight five nine five पे चल रहा है, कार्डानो उसके ऊपर चल रहा है, उसके ऊपर एक्स आर पी चल रहा है, उसके ऊपर यू एस डी कॉइन चल रहा है। Okay, U S D coin and ये यूएसडीटी दोनों भी स्टेबल कॉइन्स है, तो उनका टेंशन नहीं है। ओके, ये बी एन बी चल रहा है यहाँ पर। तो फॉर एग्जांपल अभी देखते हैं यहाँ पर सोलाना, कार्डानो, एक्सआरपी, ये तीनों लाइन में लाइन में है यहाँ पर, and which one is better than other one. तो यहाँ पर मेरे तरह मेरे हिसाब से सोलाना इज बेटर, लेकिन सोलाना की current market cap is lesser than Cardano and XRP. इन दोनों से इसकी मार्केट कैप करंटली कम है। Then what I will do, I will invest in Solana. Why? Because it's a better network, future भी इसका काफ़ी अच्छा है, लेकिन ये बाकी के जो बड़े, जो इससे लेस फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग कॉइन्स है, वो भी फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग कॉइन्स है, लेकिन Solana is better fundamental strong coin than XRP and Cardano.
लेकिन उसका मार्केट कैप करंटली उनसे कम है। तो ऑब्वियसली ये अभी हमें सस्ते दामों में मिल रहा है, तो ऑब्वियसली हम इससे में इन्वेस्ट करेंगे। अभी हम देखेंगे एवलांच। एवलांच करंटली कुछ टाइम पहले uh, अभी इसमें इसका खुद का सारा नेटवर्क वगैरह बन चुका है, फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कॉइन है, लेकिन does it deserve to be on this place? Does it deserve to be? अभी आपको जब एनालाइज करोगे तब आपको ये चीज़ समझ में आ जाएगी कि it is better than Terra, it is better than Dogecoin, क्या ये, या अभी ये, ये तो स्टेबल कॉइन है ऑब्वियसली, पोल्का डॉट से ये बेटर है, क्या शिबा इनू से बेटर है, क्या ये मैटिक से बेटर है? इन सब के एनालाइज करनी पड़ेगी तो आपको समझ में आएगा क्या ये इसमें इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। अभी Polygon Matic, Polygon Matic is obviously better than Shiba, poly Polkadot के ऑलमोस्ट क्लोज क्लोज इक्वली आता है, टेरा से बेटर है, एवलांच और मैटिक दोनों भी अलग अलग सेक्टर्स में, तो इनका कंपैरिजन प्रॉबेबली हम नहीं कर सकते, लेकिन सोलाना से बेटर मैटिक नहीं है। ओके, तो it deserves to be below Solana but above these coins. So what should we do? We should obviously invest in Polygon Matic because इसका ऑब्वियसली खुद का सारा नेटवर्क है, बहुत अच्छा फ्यूचरिस्टिक नेटवर्क है, फ्यूचर में भी बहुत अच्छा काम करेगा, तो we should obviously invest in that. तो ये आपको चीज़ें देखनी पड़ेगी, ये कंपैरिजन करना पड़ेगा बाकी के कॉइन्स से, बाकी के कॉइन्स क्या कर रहे हैं, आ, जो आपको इन्वेस्ट करना चाहते हैं उस वो कॉइन क्या कर रहा है, या फिर अगर आपका जो इन्वेस्ट करना चाहते हैं जिस कॉइन में वो अगर बुरा निकल गया लेकिन आज दूसरा वाला कॉइन अच्छा है तो उसमें इन्वेस्ट करो। हमें कॉइन से लेना कोई देना नहीं है, हमें बस पैसे लेना है। और okay, straight to the point, हमें कुछ लेना देना नहीं है कि कौन सा कॉइन क्या कर रहा है क्या करना, नहीं मेरा ही कॉइन अच्छा बढ़ेगा, नहीं मेरा ही कॉइन अच्छा बढ़ेगा, क्यों करना है? जहाँ पे पैसा अच्छा बन रहा है, जो कॉइन अच्छा है उसमें इन्वेस्ट करो, बाकी के छोड़ दो, क्यों बाकी सारे कचरे के पीछे भागना है, राइट। अभी लोग एरे गेरे कॉइन्स में भी इन्वेस्ट कर देते हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि ऑब्वियसली ये बढ़ेंगे तो हम बहुत पैसा सारा पैसा कमाएंगे, बढ़ेंगे तो बहुत सारा पैसा कमाएंगे। ये कभी कभी सच भी हो जाता है। मैंने भी ये ट्राई की है टेक्निक, मैंने मुझे भी बहुत बार ये टेक्निक काम आई है, लेकिन ये टेक्निक बहुत रिस्की होती है। तो अगर आप रिस्क लेने के लिए तैयार हो तो ही लो। जैसे हम स्टॉक मार्केट में पेनी स्टॉक्स खरीदते हैं, वैसे ही यहाँ पर ये जो पेनी वाले कॉइन्स है वैसे खरीदने चाहिए। तो अब अगर आप देखोगे कि डॉज कॉइन है, Dogecoin is not a penny coin, या या फिर जो कहते हैं अभी शिट कॉइन में ये बहुत से लोग बोलते हैं, लेकिन जो पेनी कॉइन यानी लो मार्केट कैप वाला कॉइन है उसमें डॉज कॉइन नहीं आता। डॉज कॉइन की बस प्राइस कम है, जो अभी जो भी दस पंद्रह रुपये चल रही होगी वो है, वो रहेगा। लेकिन Dogecoin is not a small cap coin, ये एलेवेंथ नंबर पे आता है। अभी मार्केट कैप के हिसाब से हम इसे अगर देखें तो एलेवेंथ नंबर पे आता है। इसलिए शिबा इनु भी देखेंगे तो शिबा इनु भी कोई छोटे कमी वाला कॉइन नहीं है, ये कोई ये भी एक लार्ज कैप कॉइन्स में आता है। भी लार्ज कैप में इसमें मैंने खुद सेग्रीगेट कर दिया large cap and small cap वाले में, स्टॉक मार्केट का आपको एग्जांपल दे रहा हूँ। तो यहाँ पर शिबा इनु का भी मार्केट कैप बहुत ज़्यादा है, ये कोई छोटा मार्केट कैप वाला कॉइन नहीं है, ये भी बड़ा मार्केट कैप वाला कॉइन है, ये ऊपर नंबर्स पे बैठा हुआ है। इसका मतलब इसमें ग्रोथ भी आएगी तो भी एक डिसेंट लेवल पे आएगी। ऐसा नहीं जो पहले ग्रोथ आई थी जब ये बहुत नीचे था, वैसी ग्रोथ वापस देखने में शायद देखेगी, क्योंकि बाकी के कॉइन्स भी वैसे बढ़ने चाहिए। बिटकॉइन भी वैसा बढ़ेगा, इथेरियम भी वैसा बढ़ेगा, बाकी कॉइन्स बढ़ेंगे तब जाके ये बढ़ेगा। ओके, तो आपको ये सारी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी चाहिए। ओके, फिलहाल तो यहाँ पर ऑब्वियसली बहुत सी और चीज़ें हैं, सर्कुलेटिंग सप्लाई है, सप्लाई कितना है इसमें, आपके पास कितने कॉइन्स है, तो सप्लाई और जो आपको टोटल सर्कुलेटिंग सप्लाई और जो आ, और एग्जांपल दिखाता हूँ, वेट आई शो। अभी बिटकॉइन का ओपन करते हैं, एक सर्कुलेटिंग सप्लाई होता है, एक फुल्ली डायल्यूटेड मार्केट कैप होता है। Fully diluted market cap is जब सारा सप्लाई जब मार्केट में आ जाए तब कितना इसका वैल्यू होगा, वो यहाँ पर ये रिप्रेजेंट करता है। तो वो भी आपको देखना पड़ेगा कि कितना सप्लाई अभी आना मार्केट में बाकी है, बिकॉज कभी-कभी ऐसा होता है कि सप्लाई ये लोग मार्केट में बहुत कम रखते हैं, इसलिए डिमांड हाई होता है, लेकिन जब ये धीरे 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 सप्लाई बढ़ाने लग जाता है, जब भी जो नेटवर्क संभालते हैं, जो भी नेटवर्क सप्लाई जो बढ़ाने लग जाते हैं, तब उसका डिमांड कम हो जाता है। ऑब्वियसली डिमांड कांस्टेंट रहेगा, सप्लाई बढ़ेगा तो मार्केट की तो कॉइन की वैल्यू भी गिरेगी। तो ये आपको ध्यान में रखना पड़ेगा कि फुल्ली डायल्यूटेड मार्केट कैप कितना है, करंट मार्केट कैप कितना है, वो आपको प्रॉपरली देख देख के समझ में आ जाएगा। जो आप अगर थोड़ा थोड़ा फार मैथ्स भी आप में अच्छे हो, फाइनेंस किया या फिर ठीक ठाक आपका आईक्यू लेवल है, तो आपको बस देख के समझ में आ जाएगा कि कितना डिफरेंस है। ओके, ज़्यादा कुछ कैलकुलेशन करने की ज़रूरत नहीं है। ओके, वॉल्यूम भी देखना इंपॉर्टेंट है कि कितना ज़्यादा ट्रेड वॉल्यूम है, एक्टिव कॉइन है या नहीं है। ओके, ये भी आपको समझ में आ जाएगा। सर्कुलेटिंग सप्लाई में सप्लाई में वो डायरेक्टली चीज़ आपको समझ में आ जाती है, लेकिन आई वुड सजेस्ट कि आप ये जो डायरेक्ट खुद से एनालाइज, जो आपका ब्रेन डायरेक्टली एनालाइज करता है ना, जब देखते ही वो थोड़ा स्ट्रॉन्ग करो, क्योंकि आपका काम भी फास्ट हो जाएगा, आपको ज़्यादा देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, या वह आपका थोड़ा इसमें इंटरेस्ट भी और आ जाएगा, and it would be very much beneficial for you. Okay, क्योंकि बस देखते ही आपको थोड़े मोड़े चीज़ें देख, देखते ही आपको समझ में आ जाएगा कि हाँ ये अच्छा है या बुरा है। ओके, आई होप वीडियो आपसे पसंद आ चुकी होगी, बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। It's a host Rohit Pal signing off in my next.